हाई गाईज वेलकुम तो प्रिटी यू और मैं हूँ डॉली आज की हमारी जो वीडियो है यह है एक डेमो टुटोरियल है जो कि साइड बैंक्स के उपर है जो कि हेर्स में में लिए आपके जो साइड बैंक्स आप लोग कट करवाते हैंगे तो वह आप घर पे ही कैसे कट कर क्या लोग्टौन का टाइम चल रह भार एगा आप लोगष नहीं रीच नहीं नहीं कर पा रहा हैं बहुत सी बार आप ऐसे भी पाहले जा पाते हैं और आप मखायम करना है यापको कहीं पाटी में रीच करना है और आपको आपके साइड बैंक्स चाहिए है है स्ट्यूlying मे सबसे पहले हम बालो का सेंटर पार्ट लेंगे सेंटर पार्ट लेने के बाद हम बालो को अच्छी तरीके से कॉम कर लेंगे सेंटर पार्ट लेने के बाद हम आगे की जो बाले उनका पोर्शन पुरा निकाल लेंगे इस तरीके से जिसे आप देख रहे हैं इतना इतना पोर्शन आपको बालो का आगे से लेना है इसी तरीके से आपको next side का भी इतना ही portion लेना होगा जितना आपने ये side का लिया है और दोनों को mix करके अच्छे से comb कर लेना है आपको अच्छे से comb करने के बाद जितना भी portion आपको cut करना है hairs का उतने portion को लेकर के आपको cut करना है अगर आपको banks थोड़े बड़े रखने हैं जैसे मुझे थोड़े बड़े रखने हैं तो इसलिए मैंने इन्हें कम काटा है आपको और चोटे banks रखने हैं तो आप और ज्यादा cut कर सकते हैंगे अच्छे से cut कर लिजेगा evenly cut कर लिजेगा उसके बाद बीच बीच मेंसे आपको हलके हलके से cut लगाने हैंगे हलके हलके cut लगाने हैं बीच बीच में आपको फिर बालो को थोड़ा सा तेड़ा करके आपको इन्हें बीच बीच मेंसे हलके हलके से cut करने हैं फिर हम इन विंक्स को थोड़ा सा एक शेप देने के लिए इन्हें हलका से कॉम से तेड़ा करके और इन्हें थोड़ा सा तिर्चा काटेंगे इनको थोड़ा सा मतलब कि एक साइट से थोड़ा सा कम और एक साइट से थोड़ा सा ज्यादा अब آپ देख सकते हैं किती सुंदर बैंक्स उनके हमारे तयार हो गए हैं काफी सुंदर बैंक लग रहे हैं और आप इसी तरीके से अपने घर में अचछे से बैंक्स दे सकते हैं अपना खुद के एक अच्छा लूग दे सकते हैं आपको मेरी वीडियो आज की पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और तंसर देना ना भूलिएगा और बैल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा थैंक्स पूर वाचिंग